दोस्तों आगे में बात करेंगे एक second hand camera लेने के लिए हमें किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए मेरे हिसाब से मैंने top 10 tips बनाई है जो आपको second hand camera लेने के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होगी क्योंकि हम बहुत सब्सक्राइब होते हैं जो बहुत ज़्याद camera के उपर जाते हैं और देखते हैं कि हमें उसमें कितने अच्छे camera खरीच सकते हैं और कितने अच्छे उनमें features ढूंड कर हम हमाई photograph को बहतर बना सकते हैं लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि हम second hand camera मात खा जाते हैं और हमें कोई problem वाली चीज मिल जाती है क्योंकि second hand चीज होती है तो हम उसको ध्यान से देखना चाते हैं कि अच्छी चीज हमें मिल जाए थोड़ी कम रेट में मिल जाए लेकिन हमार साथ कोई केन बाजी कर लेता है को हमारा साथ चीट कर लेता है तो हम उसमें थोड़ा सा confused हो जाते हैं और हमारा camera जो हम second hand camera खरीदे हैं उसमें भी हमारा और ज्यादा लोज चला जाता है तो मेरे पास हैं टोप 10 इसी टिप्स जो आप second hand camera खरीदे समय ध्यान रखेंगे तो आप एक परफेक्ट किम्रा चोज कर सकेंगे और आप आपकी फोटोग्राफी को बहतर बना सकेंगे तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं मैं आपका सबसे पहले मैं आपको बता हूंगा कि आप जो भी second hand camera खरीदे तो थोड़ा अच्छी quality का खरीदे एकदम घटिया camera ना खरीदे एकदम मतलब की जो ज्यादा ही low cost का हो गया हो इसा ना खरीदे थोड़ी बहुत प्राइस गिरे वह साही camera खरीदे सेकेंगे तो ज्यादा बह मिलेगी वह किसी भी समय पर बंध हो सकता है कुछ भी इसमें प्रोब्लम आ सकती है तो सबसे पहले जो टीप से वह मैं आपको बता हूंगा जब भी आपको खरीदे जिसे मेरे पास अभी फिला लिए camera पड़ा है लेकिन मैं इसके थ्रू आपको बता दूँगा कि भीया किस लेंज का सिरेल नंबर लिखावा था वह मेंच कीजिएगा इससे आपको क्लियर हो जागा कि आपका लेंज और आपकी बोडी जो दोनों एक साथ खरीदी हुई है ना कि यसा कि यह हमारी बोडी थोड़ी नहीं है और लेंज इसमें पुराना लगा दिया या फिर हमारा ले लेना है उसके बाद हमें फोटोग्राफिक किस तरह से करना है वह हम आगे समझते हैं दोस्तों से करने के बाद आपकी जो सेकंड टिप से उसको हम एपलाई करेंगे कुछी तरह से कि हमारे केमरा बोडी का शेटर काउंट शेटर काउंट के अपर मैं अच्छा सा वीडियो बना रखाया आप उससे चेक कीज़ेगा और इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन ले दूगा आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा तो वहां साब जाकर देख सकते हैं किस तरह से चेक किया जाता है इससे फाइदा ही होगा कि आपको थोड़ा सा आइडिया हो कितने खीच चुका है हमारा camera body और इसकी life कितनी है camera body के साथ में इतना शटर तो इसने काउंट कर लिया है इतना शटर के फोटो तो इसने क्लिक कर दिया है अब कितना और बचे है इसा नहीं है शटर काउंट पूरा हो जाने के बाद के मेरा नहीं चलता यदि आपकी शटर काउंट के भी खिस सकता है जितनी उसकी लिमीट उससे ज्यादा भी खिस सकता है तो दोस्तों यह चीज़ भी आपको चेक कर लेन चाहिए अपको फाइदा अच्छे से मिल सके और आप उसका उचिद मुल्य लगा सके इसके बात की तीसरी टिप्स दोस्तों यह है कि ह हमें जब भी कोई भी लिए लगाव मिलता है अकसर हमें केमरा बोड़ी के साथ में कीट लैंस ही मिलेगा लेकिन कीट लेंस में बहुत तरह के लिए अथा इक फोटो क्लिक करके देखिए एक फोटो आप क्लिक कर देदे अट रहे अच्ट पांज पर फूल जूम पर और एक minimum जूम पर दोनों फोटो क्लिक करके देखिए आपको कोई शापनेस में कमी तो नहीं लग रही है आपका केमरा जो है फोकस अच्छे से कर रहा है या नहीं कर रहा है तो इससे आपका लेंज जो है अच्छे से चेक हो जाएगा और कुछ फोटो जो है आपको बीच के एमे अध्रा ब्रडी जो और भी परकेoples इसके बाद केनेब्स फिलीपस पर चलते हैंhhhh इसके बाद दोस्तों आपको लेंच को ऑटो फोकस पर चेक करें आपने उसके जोनों को क्लिक कर नगा इन दोनोंट आप करने के पुद्जादा काम में आती है तो कि आपको आपको ट्रेकिंग करने से आपको क्लिक करकर देखना है यह अपको पता चल जएका प्रोपर चल रहा है नहीं चल रहा है एक प्रोपर तरीके से जा रहा है यह तो इस चीज़ का भी आप विशेज धियान रखें इसके बाद दोस्तों आपको लेंस को आपकी camera body से निकाल लेना है camera body से निकाल कर आपको दोनों तरफ से चेक करना आपको camera body को भी चेक करना इसके अंदर का sensor जो है आप राम सामने से पकड़ा जाएगी और यहां से आप यूवी फिल्टर जो भी आपके लेंस पर लगा हुआ उसे भी निकाल लीजिए उसके बाद इसको अच्छे से इनलाइज कीजिए चोटा मोटा डस्ट है तो कोई बात नहीं लेकिन अगर ज्यादा फंकस लगा हुआ ज दो तिन बार लेंस को निकाल के लगा कर भी देख लीजिए आप क्यूंकि कभी कई बार इसा होता है कि कोई केमरा बोडी किसी लेंस के साथ में अटेज्मेंट नहीं हो पाती आसानी से लेकिन आपको एक-दो बार निकाल के वापस से फोटो क्लिक करके देखेंगे तो आप कि मैं लेंस को चेंज करते रहते तो वह लेंस पर बार भार लगाने पर हर बार न हो रहे ह suffered हुराया नहीं हो रहा इसको जयादा आप आप चेक कर लेंगे तो ज्यादा बहतर होगा दोस्तों इसके बाद आपको केमरा बोडी के सारे बटन जीतने भी बटन है वह अच्छे से काम कर रहे हैं यह तो नहीं कि कोई बटन को में ज्यादा प्रेस करना पड़ रहा है तब जाके चल रहा है नोर्मली प्रेस करने पर अ बाकी आप भार से कंडिशन तो ओल्रेडी देख चुके होते हैं तभी आप केमरे को खरीदने का निर्ने करते हैं कि इसक्रेच वगएरा तो आप उसको प्रोटेक्शन ले सकते हैं लेकिन आप सारे बटन को चेक करेंगे तो आपको केमरा बोडी से नो डाउट सब की लिए चेक करेंगे तो ज्यादा अच्छी आपको बहतर इसमें चेकिंग की सुचिदा मिल पाईगी आप अच्छे से को यूज कर पा रहे हैं और अच्छे से समझ पा रहे हैं कि हमारा केमरा बोडी कितना और रहे हैं कितना परफॉर्म कर रहा है दोस्तों, important second hand camera में आपको LCD screen पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि हमारे जितने भी DSLR camera है, उनकी LCD screen में हमें photo कुछ और नज़र आता है, और जब हम computer में डाल लेते हैं photo तो हमें कुछ और नज़र आता है, तो आप LCD screen को भी अच्छे से check करेंगे, क्योंकि हम जो photo click कर रहे है, वह फोटो हमारे PC में आ रहा है, थोड़ा बात 19 भी चल सकता है, क्योंकि हमारा display जो है, हमारे PC का, वो भी थोड़ा different होता है, अलग होता है, लेकिन आप screen को अच्छे से check करेंगे, तो आपको colors का doubt निका जाए, क्योंकि बहुत से screen LCD होती है camera की, second hand camera की, कि भी या वो red tone पकड़ने लग जाती है, तो हमें जो photo color tone मिलाने में दिक्काद आती है, हम Kelvin को अच्छे सेट नहीं कर पाते हैं, और हमारा जो है photography भी गड़ सकता है, तो आप LCD screen को भी अच्छे से check करें, ज्यादा अच्छे से check करने के लिए, आप या तो Wi-Fi connect करकर, photo click करने के बाद mobile में लेकर check करें, या आपको PC available हैं, तो photo click करने के बाद आप PC में भी डाल कर देखें, तो आपको LCD का पूरा अच्छे से पता चल जागा, कि LCD में कोई problem नहीं है, और कोई doubt नहीं है, कि LCD बराबर है हमारे second hand camera है, दोसों next tips आपके लिए यह होगे, कि आप shutter speed और aperture speed, इसके लिए हमें हर DSLR camera में लगबग लगबग दो ring इंट्री लेवल में हमें एकी ring मिलती है, लेकिन इंट्री लेवल से उपर जैसे हम जाते हैं, तो हमें दो ring मिल जाती, इंट्री शेटर के लिए लग और aperture के लिए लग तो यह रिंग अच्छे से काम कर रहे हैं नहीं इनको भी अच्छे चेक करना चाहिए, इन में rubber grip लगा होता है, वह rubber grip लूज तो नहीं हो गया, अगर लूज हो गया है, तो वह camera अच्छे खासे 50,000 किलिक के उपर ले चुका है, तभी उसका rubber grip लूज हो गया है, तो हमें उसका ग्यान नहीं हो पाता है, अगर condition अच्छी है, तो आप अच्छा ले सकते camera, परफॉर्म अच्छा कर रहा है, तो कोई दिकत नहीं, लेकिन उसके सारे features आपको चेक करना बहुत ज़्यादा जारूरी है, तो shutter speed and aperture speed की जो हमाई ring है, उसके grip को भी आप अच्छे से mind में रखेंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा, जोस्तों next tip जो है, वह ज़्यादा important है, camera body की जो हमारी battery है, वह battery original है या नहीं, इसको भी आप चेक करें, duplicate battery है बहुत सारी मिल जाती है, उससे हमारे camera का performance जो है, फोटो क्लिक करने की शमता कम हो जाती है, तो आप चेक करें के battery original मिल रहा है या नहीं, और इसके साथ साथ में आपका battery charger भी जो है, वह original है या नहीं, वह भी ध्यान में रखेंगे, क्योंकि battery अगर original होगी और आपका charger duplicate होगा, तो वह charge पूरा complete नहीं कर पाएगा, यदि आपकी battery duplicator और charger original भी हैं, तो आपकी battery अच्छे से फर्फूम नहीं कर पाएगी, तो इन चीज़ों को भी आप चेक कर लेंगे, तो आप उसका उचित मुल्य ते कर पाएगे, आप जब भी old camera खरी दें, तो आपको bill ना मिले, हो सकता है कि two year के warranty हमें मिलती है company से तो वह expired हो चुकी होती है, out of warranty camera हो चुका होता है, तो आप जिस भी किसी dealer से खरी दें, किसी भी मीत्र से खरी दें, तो एक बार आपको camera body का और lens का serial number note करवा लेना है, ताकि उससे हमें पता चल जाए कि camera चौरी का तो नहीं है, बाई चांस किसी मीत्रे ने किसी को बेचा हो दूसरी party तीसरी party तक और हमार पास चौरी का camera आ गया है, तो इससे आपको सुईदा मिलेगी, यदि आपको bill भी नहीं मिलता है, तो आप यह चीज़ यूज़ करेंगे, तो आपको second hand camera खरीद में बहुत ज़्यादा सुईदा रहेगी, और आप किसी भी problem से बहुत कोसो दूर रहेंगे, और ज़्यादा अच्छे से आप आपके camera का और आपने business को improvement कर पाएंगे, दोस्तो इसके लावा अभी आपके पास अगदी कोई question है, तो आप मुझे instagram party पर follow कर सकते हैं, वहाँ हम chat के माध्यम से बादचित कर सकते हैं, और आपकी photographic को जो हैं अच्छा बना सकते हैं, कोई भी problem आती है, तो मैं आपके लिए बिल्कुल